नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है संस्कार और बहुत बहुत स्वागत आप सभी का मेरे इस YouTube चैनल पर दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bangalore में प्रपोजड एक नए Hyperloop प्रोजेक्ट के बारे में जी हाँ दोस्तों Bangalore में रिसेंटली एक Hyperloop प्रोजेक्ट जो है इसको प्रपोस किया गया है तो आज किस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखेगा एंड तक आप लोग देखेंगे तो आप लोग को इस प्रोजेक्ट के बारे में सभी तरह की डीटेल्स भी पता चल जाएंगी और ये भी पता चल जाएगा कि यहाँ पर Bangalore में केस एरिया में और कहाँ पर इस Hyperloop प्रोजेक्ट को प्रपोस किया गया है तो वीडियो काफी जादा इंटेस्टिंग रहने वाली है को शुरू करते हैं दोसों Virgin Hyperloop 1 और इसी के साथ में हमारी Bangalore International Airport Authority जो है या फिर Bangalore International Airport Limited जो है इन दोनों की बीच में एक Memorandum of Understanding जो है यह Virgin Hyperloop 1 यानि आप लोग बोल सकते है Hyperloop चलाने के लिए इस Memorandum of Understanding को जो है यह साइन किया गया है और अगर हम लोग बात करें कि यह कहां से लेकर कहां तक चलेगी तो यह Bangalore में Campey गोड़ा हमारा International Airport जो है यहां से लेकर Bangalore के City Center के बीच में चलाने की प्लानिंग करी जारी है जहां पर जो Hyperloop के पौड रहेंगे वो 1080 kmph यानिकी 1000 km पर आर की स्पीड से भी ज्यादा की स् वाले हैं और इस पूरे डिस्टेंस को सिर्फ 10 मिनिट के अंदर ही complete कर लेंगे Virgin Hyperloop 1 और BLA के बीच में जो Memorandum of Understanding sign किया गया है उसके according अभी pre-feasibility test conduct किये जाएंगे जिसके अंदर technical, economical और route की feasibility पर focus किया जाएगा और इसे 6-6 महिने के 2 phase के अंदर पूरा किया जाएगा इ क्योंकि Bangalore के अंदर traffic की काफी ज़्यादा problem है 2019 की अंदर ही commuters ने traffic की वज़े से 243 घंटे से ज़्यादा का समय खराब किया है दूसरो Bangalore का जो यह Campegoda International Airport है अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो यह हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा airport है और इसी के साथ में South India क सबसे ज़्यादा busiest airport है लेकिन इतना बड़ा airport होने के बावजूद भी यहाँ पर connectivity की हमेशा से ही काफी ज़्यादा problem रही है ट्रैफिक की हमेशा से ही काफी ज़्यादा problem रही है हाला कि इस project के आने के बाद में और route connectivity के edition में बहुत ही जल्दी यहाँ पर हमारा जो railway का suburban network ह यह भी operational होने वाला है और आने वाले चार साल के अंदर अंदर यहाँ पर जो metro की connectivity है यह भी पहुच जाएगी जिसके बाद में यहाँ पर जो बैंगलोर के लोग हैं उनको यह traffic में काफी जादा जो relief है यह देखने के लिए मिल जाएगा अब दोस्तों आखरी में बात यहा possibility test जो है पूरी तरह से conduct किये जाएंगे यानि कि एक साल तो यहाँ पर यही पता लगाने में लग जाएगा कि यहाँ पर hyperloop को operation किया जा सकता है या फिर रही किया जा सकता है तो अभी तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि एक तरीके से हाँ भी है एक तरीके से ना भी है चल भी सकती है नहीं भी चल सकती है इसके अलावा अगर मैं मेरे point of view के बारे में बात करूं तो airport से लेकर city के बीच में hyperloop चलाना मुझको कहीं से भी सही नहीं लगता है क्योंकि यहाँ पर आप लोग बोलेंगे तो काफी जादा investment भी लगेगा और सिर्फ 10 मिनिट में यहाँ प पहुंच जाएगा metro आजाएगी उसके बाद मुझको लगता है नहीं कि यहाँ पर hyperloop जो है इतनी जादा यहाँ पर आप बोच सकते हैं successful रहेगी hyperloop को अगर हम लोग intercity transport के लिए use करें तो वो एक काफी साथ game changing चीज जो है यह हो सकती है इसके बारे में आप सभी लोग का क् सकते हैं कि बैक लॉग में चला गया है इसके उपर भी कोई काम नहीं चल रहा है जैसे ही यहाँ पर महाराष्ट की गवर्मेंट चेंज होगी है इसके उपर मैं अप लोग आई बटन के उपर मिल जाएगी अगर आप लोग इसके बारे में जानना चाहते तो इस वीडियो क भी देख सकते हैं चार्जी साथ में अगर आप लोग बोलेते हैं यहाँ पर पंजाब में भी एक हाईपर लूग प्रोजेक्ट जो है इसको इंट्रिजूस कर दिया गया है यह मेरे परसनल पॉइंट हो सकता है आपको सही लगें हो सकता है आपको गलत भी लगें आप पसंद आई हो तो उसे जरूर से लाइक किजेगा शेर किजिगा अपने दोस्तों के साथ में साथ ही साथ में आप लोग चैनल पर पहली बारा हैं और आगे जाकर भी हमारे रियल इंफ्रासेक्टर से लेटेड ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर से सब्स